यदि one plus two plus three plus dot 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 plus hundred बराबर एक्स, तब एक्स का मान ज्ञात कीजिए। तो क्या कह रहा है दोस्तों इस प्रश्न में, यहाँ पे ध्यान देंगे सभी स्टूडेंट, अच्छे से देखेंगे। प्रश्न में कह रहा है यदि one plus two plus three plus dot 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 plus hundred बराबर एक्स, तब एक्स का मान ज्ञात कीजिए। यानी एक्स बराबर क्या होगा, यानी इसका योग पूछ रहा है, एक से लेके सौ तक का दोस्तों योग पूछ रहा है, एक से लेके सौ तक का योग क्या होगा, कैसे निकालेंगे, समझिएगा सभी स्टूडेंट। यहाँ पे देखिए योग निकालने के लिए एक फॉर्मूला होता है, लेकिन फॉर्मूला पहले समझिए कैसे होता है। अगर हम दोस्तों एक, ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, पहले ध्यान दीजिए, one plus two plus three plus four मान लीजिए करे तो इसका योग क्या होगा, ये तो छोटा है कर लेंगे, लेकिन ये सौ तक है तो इसे भी कर लेंगे, लेकिन टाइम क्या होगा, बहुत ज्यादा लगने लगेगा। तो यहां पे देखिए जोड़िए एक बार, पहले सीखिए, वन प्लस टू होगा three, three three six, six four ten, क्या हुआ दोस्तों योग इसका दस हुआ। ध्यान दीजिए दस हुआ, लेकिन यहां पे आपको ऐसे इस फॉर्मूले से अगर इसको करना पड़े तो क्या करेंगे, n into n plus one by two. कहने का मतलब है, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, n की जगह कितनी संख्याएं हैं, कहां तक है, चार तक है, तो चार गुने क्या करेंगे दोस्तों, n plus one की जगह पे पांच, यानी कि n की जगह चार एक पांच बटा में दो, दो दुना के चार और पांच दुना के क्या हो जाएगा, दस होगा। समझ रहे हैं? अगर फॉर्मूला नहीं देखना है तो आप ऐसे देखिए, सिंपल तरीका समझिए पहले। लेकिन ये कहां तक है दोस्तों, चार तक, एक से लेके चार तक है। तो आप क्या करेंगे दोस्तों, चार गुने क्या करेंगे पांच, एक आगे तक, और बटा दो कर दीजिए, तो क्या हो जाएगा दोस्तों आपका दस हो जाएगा। और ऐसे भी हम जोड़ के क्या लाए दस। अगर यही देखिए एक और देखिए, वन प्लस टू, ध्यान दीजिएगा सभी student, one plus two plus three हो तो क्या होगा, इसमें देखिएगा कैसे करेंगे, one two three, three three six, जोड़ने पे क्या हुआ सिक्स, तो हम इसको ऐसे कर सकते हैं, तीन गुने तीन में एक आगे चार, बटा में दोस्तों क्या होगा दो, तो दो दुना के चार, तीन दुना के छह, आ रहा है कि नहीं, फॉर्मूले से आ रहा है ना। तो अब यहाँ पे प्रश्न में दोस्तों क्या दिया है, प्रश्न में एक से लेके सौ तक है, प्रश्न में क्या है, एक से लेके सौ तक है, तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। तो सौ है ना, तो सौ गुने क्या होगा, एक आगे कर लीजिए, तो एक सौ एक और बटा में दोस्तों क्या होगा इसका, बटा में क्या होगा दोस्तों दो, तो दो से ये सौ कट जाएगा, कितनी बार में, पचास बार में, ठीक है। तो पचास बार में कट गया तो आप इसे गुना कर सकते हैं, तो फिफ्टी फिफ्टी हो जाएगा। क्या होगा दोस्तों, गुना कर सकते हैं पचास में एक से, तो पचास से कम पचास जीरो, हासिल क्या होगा पांच, पचास जीरो हम जीरो, हासिल जो उतारे आप पांच वो उतर जाएगा, फिर पचास से कम पचास, ठीक है, यानी फिफ्टी फिफ्टी, यानी पांच हजार पचास इसका आंसर होगा। किस ऑप्शन में है, देखेंगे ऑप्शन नंबर पहले में, तो आपका ऑप्शन नंबर पहला दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा।